राहुल जी, जो बात अभी जय ने कही है, आ, एक तो प्रधानमंत्री का स्वभाव है कि बहुत आक्रामक कैंपेन करते, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि वो इंडिया का वो ज्यादा प्रचार कर रहे हैं जितना कि इंडिया नहीं कर रहा अपना प्रचार। बार बार उसका नाम ले रहे हैं। अभी आज अनुराग ठाकुर ने भी जिस तरीके से टिप्पणी की है कि भाई ये तो अपराधियों का जमावड़ा है, मतलब ऐसी भाषा तो चलो ठीक है राजनीति में चलती है, लेकिन इससे तो इंडिया का ही प्रचार ज्यादा कर रही भारतीय जनता पार्टी।
एक तो मैं जय को उनकी विलक्षण स्मृति के लिए बहुत बधाई दूंगा।
हाँ।
इतनी याददाश्त, ये सारी चीजें याद रखना, मुझे तो कुछ भी याद नहीं रहता, तो मेरे लिए तो बहुत ही चमत्कार वाला मामला है।
हम सब आपके विद्यार्थी हैं।
अरे नहीं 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 जय जय। आ, दूसरी ये बात, आ, मैं आता हूँ प्रधानमंत्री और बाकी लोगों की बात पे, लेकिन एक्रिमोनियसनेस तो चुनाव के समय और चुनाव से पहले से रहती ही रही है, बहुत पहले, ये कोई नई बात नहीं हमारे लिए, लेकिन अभी एक नया तत्व उसमें जुड़ा है, वो है वेनमसनेस।
हम्म।
अभी प्रचार वेनमस हो गया है और मुझे दुख है कि इसका जो श्रेय है वो आ, मतलब हमारे bjp के मित्रों को ही देना पड़ेगा। उनकी जो नेतृत्व की नई पीढ़ी है और प्रधानमंत्री जी जिसके शीर्ष पर हैं, तो और उनका एक नया जो आ, समर्थक वर्ग भी आया, जो युवा समर्थक नया जुड़ा है अभी bjp के साथ, उसको ये भाषा, ये मुद्रा उसको बहुत पसंद आती है। उसको आप अलग अलग मुद्दों पर जो एक तरह की, जिस तरह का विमर्श चलता है आजकल लोक में, वो वो उसमें आप देख सकते हैं। तो एक पूरे एक ओवरऑल मैं कहूँगा कि देश के राजनीतिक विमर्श में एक कोर्सनेस आ गई है जो पहले इतनी नहीं थी, वेनमस भी वो हो गया है। दूसरी तीसरी बात मुझे लगती है कि आ, इंडिया शब्द इतना आकस्मिक रहा होगा मुझे लगता है bjp के लिए और सभी के लिए, हम सबके लिए था, मेरे लिए तो था, और वो अपने आप में इतना आकर्षक शब्द है कि उससे थोड़ा हिल गए हैं वो, और वो जो उसको पचाना कठिन हो रहा है उनके लिए।
हम्म।
तो अब उसमें इस मीन में एक निकाली जा सकती है कि भाई आ, इंडिया वाले जब उसको लिख के, कम से कम बोलने में तो ये नहीं किया जा सकता, I N D A को अलग अलग करके नहीं बोल सकते, लिखते समय डॉट जरूर लगाएं, वो नहीं लगाना भ्रामक है, भ्रामक है निश्चित रूप से, लेकिन अब वो नाम हो गया, अब जब बोला जाएगा तो तो इंडिया ही होगा।
हम्म। हम्म।
तो अब मोदी मोदी और सामने इंडिया इंडिया होगा, तो अब जब हम केवल शब्दों की ही बात कर रहे हैं तो फिर एक वजन तो बढ़ता है उसका।
जी।
तो इससे अ, कोई उनको फ़ायदा नहीं होगा इतना मैं कह सकता हूँ। नुकसान हो या ना हो वो ज़रा कहना कठिन है, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। और
और जिस तरीके से जिस तरीके से पेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, ये तो आतंकवादियों से संबंधित चीजें हैं या पीएफआई से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब ये
ये हाँ, ये ये इसका हाँ, मैं मैं उसी पे आ आ रहा था कि ये जो अंतिम बात है, ये तो बहुत ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है। अ, कैसी भी परिस्थिति हो, चुनाव की हो या चुनाव के अलावा दूसरी स्थितियाँ हों, हम अपने देश के प्रधानमंत्री से एक न्यूनतम गरिमा की अपेक्षा करते हैं।
हम्म।
वज़न की अपेक्षा करते हैं उनकी बातों में।
मैं अब लाइव हो गया।
लेकिन अ, मुझे दुःख है कि ऐसा हमें देखने को मिल नहीं रहा है। जब वो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर होते हैं तो वो इतनी अच्छी और अद्भुत और बिल्कुल वैश्विक स्तर की बातें करते हैं, ये भी उनकी विलक्षण प्रतिभा है। लेकिन जब यहाँ आते हैं तो वो उतनी ही <laughs> कहना पड़ेगा कि छोटी बात भी कर सकते हैं।
हम्म।
उपहास की किसी भी सी सीमा तक जा सकते हैं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्रधानमंत्री और उनके उनके कारण उनकी पूरी पार्टी अ, विपक्ष को इतना इतना ज़्यादा उसके लिए असम्मान दिखाए और उसको इतना ज़्यादा अ अ ये अलोकतांत्रिक है, ये लोकतांत्रिक भावना के अनुकूल नहीं है, ये बहुत गरिमाहीन काम है।
हम्म।
पूरे लोकतंत्र की गरिमा को गिराने का काम है।
जी।
विरोध के इतने मुद्दे हैं, मुद्दों पे किया जा सकता है, आप रिकॉर्ड की बात करिए, लेकिन सीधे-सीधे अपराधी और पीएफआई और उसके साथ तुलना करना इंडियन मुजाहिदीन के साथ, इंडिया शब्द का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी ने खुद किया है।
हम्म।
उनकी 90% जो उन्होंने नई योजनाएँ शुरू की हैं, जो नए प्रोजेक्ट शुरू किए हैं, वो सब इंडिया वाले हैं, उनको कोई भारतीय नाम नहीं सूझता।
हम्म, हम्म, हम्म।
भारत भी नहीं सूझता, चाहे वो मेकअप इंडिया हो, चाहे वो अ, <chuckles> स्टैंड अप इंडिया हो, चाहे वो अ
स्किल इंडिया हो, खेलो इंडिया हो, कूदो इंडिया हो।
इंडिया हो, बताइए, भारत नाम है और ये ये हिंदी हिंदीवादी और भारतीय संस्कृतिवादी लोग हैं, लेकिन इनसे अपने नए राष्ट्रीय प्रकल्पों के नाम भी भारत नाम से नहीं सूचे इनको सु स ध्यान में नहीं आते। तो मुझे लगता है कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण दौर है।
बिल्कुल।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।